बालगाट में सब्जी का विफसाय करने वाले दो यूवकों ने मानवीय तका परीज़े देते हुए एक पांच वर्ची मासुम बच्ची को उसके परीजनों से मिल वाया पतल शहर मुख्याले से गुजरी बजार में एक पांच वर्ची बच्ची बुद्वार को रोती बिलगती देखी गई जिस पर कई लोगों की नजरे भी पड़ी पर किसी ने इस बच्ची की सुध तक नहीं ली इस बीच यहां पर सबजी का व्यवसाई करने वाले दो यूवक जिसमें शेक फिरोज और मुहमद ने मानवता का परीचे देते हुए इस बच्ची से उसके बारे में पूछताच की बच्ची सिर्फ अपने गाउं का नाम रटा रटा ही रट लगाए हुए थी यूवक इस बच्ची को अपने साथ लेकर थाना भरवेली पहुचे जहां उन्होंने पुलीस को इस मामले की सारी जानकारी दी मामला बच्ची से जुड़ा देख भरवेली पुलीस भी फोरन हरकत में आ गई और बच्ची के माता पिता की खोज बीन कर रटा गाउं में संपर्क किया और बच्ची को इसके माता पिता से मिलवाया इधर इस मामले में स्कूल प्रबंदन की लापरवाई भी उजागर हुए बताया जा रहा है कि इस बच्ची के पिता ने बालागाट के गुजरी बजार में स्थित सरकारी स्कूल में कल ही इस बच्ची का दाखिला करवाया था लेकिन बच्ची कैसे स्कुल से बाहर निकल गई इसकी भनक तक इसकुल प्रभंधन को नहीं लगी जो की अब बड़ी लापरवाही के तौर पर उजागर हो चुका है आज गुजरी मार्केट बाला घाट में एक बच्ची होती हुई अखलत में छे साल की बच्ची सबजी बेचने वाले दो लोगों को मिली थी तो उन्होंने उससे जब पूछा तो वो के वह रट्टा बता पा रही थी जो रट्टा थाना भरवेली का एक गाउं है वो उसे थाने भरवेली लेके आये और यहां पर हमारे द्वारा जब रट्टा गाउं में संपर्क किया गया तो उसके बच्ची के परिवार वालों से उसके पिता जी ने बताया कि हम उसको गुजरी स्कूल में आज ही एडमिशन करा के आये थे और इसकूल में छोड़ा था लेकिन बच्ची स्कूल से बहार निकल गई और इसकूल से जब जानकारी लगी तो वो खोज रहे थे और इन लोगों के सब्जी के मानों का फूनकार ये और सजक्ता से बच्ची को हम उसके परिजनों तक पहुचाने में सफल हुई उसके माता पिता ने दोनों ही सब्जी वाले भाईयों का और पुलिस थाना भरवेली का सुपरियादा किया है एक का नाम है शेक फिरोच और दूसरे का नाम मुहमद है दोनों ये बुजरी मार्केट में सबजी बेशते हैं ग्राइंड भारत टीवी के लिए बाला खाट से निकेश चंदेले की रिपोर्ट खबरों में बने रहने के लिए ग्रामिन धारट टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें